पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। अब हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। इस समय इस समय तमाम तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं और हमेशा हमारे देश में मुद्दे ज्वलंत होते रहते हैं। बड़ा देश, बड़ी आबादी, बड़ी सभ्यता, बड़ी संस्कृति, बड़ा नाम और एक महत्वपूर्ण सपना जो हृदय में हर भारतीय संजोए हुए है, वो कि भारत विश्वगुरु कब बनेगा। हालांकि भारत प्राचीन भारत में प्राचीन समय में विश्वगुरु था और आज भी दुनिया का आध्यात्मिक विश्वगुरु है, क्योंकि भारत की पहचान एक अलग पहचान है। चाहे भारत के प्रतीकों की बात करें, चाहे भारत की सभ्यता की बात करें, चाहे भारत की संस्कृति की बात करें, चाहे भारतीय भाषाओं की बात करें, चाहे भारतीय आविष्कारों की बात करें, चाहे भारतीय राजनीति की बात करें और चाहे भारतीय महापुरुषों की बात करें, इन्होंने वो नाम कमाया है, वो इनके अंदर क्षमताएं थीं, वो इनके अंदर एक व्यक्तित्व था जिससे लगातार भारत का नाम विश्व परिदृश्य पर चमकता रहा। पर कोई भी देश होता है उसका जो मुख्य सिंबल होता है वो होता है राष्ट्रीय चिन्ह, यानी राष्ट्रीय प्रतीक। और राष्ट्रीय प्रतीक उस देश की आन बान शान भी होता है और साथ ही आन बान शान होता है हर उस नागरिक की जो उस देश में निवास करता है। यानी हमारे देश का राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ हमारे देश की आन बान शान है, तो साथ ही साथ प्रत्येक भारतीय 140 करोड़ के लगभग भारतीयों का भी आन बान शान अशोक स्तंभ है। आज जो हमारी चर्चा का विषय है वो बहुत महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि ये चर्चा कुछ अलग हटके है। हटके इसलिए क्योंकि हम अपने अतीत की पुरानी यादों को मिटाने जा रहे हैं और जब पुरानी यादों को मिटाते हैं तो नई यादों के संकल्पों में, नई यादों की व्यवस्थाओं में हम पुरानी यादों की भी कुछ बात को लेते हैं, तो उन तथ्यों को लेते हैं क्योंकि वो वो यादें हैं, वो वो व्यवस्थाएं हैं, वो वो अनुभव हैं जिनसे आने वाले समय में हमको और अनुभव मिलेगा और आगे वाले समय में हम उन अनुभव से और बेहतर काम कर सकेंगे। तो आज जो हमारा विषय है वो विषय बहुत महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं भारतीय संसद की। यूं तो भारतीय संसद का पुराना भवन 1921 में शुरू हुआ था और इसको बनते बनते लगभग लगभग छह साल लग गए थे और 18 जनवरी को जो समय भारत के तत्कालीन गवर्नर थे लॉर्ड इरविन, उन्होंने इसका उद्घाटन किया था 18 जनवरी 1927 में। जो भारतीय संसद जिसका अभी उपयोग हो रहा है, जिसमें हमारे लोकसभा और राज्यसभा के सांसद बैठते हैं, वही राष्ट्रीय संसद, वही भारतीय संसद। और अब वो संसद पुरानी होने वाली है क्योंकि अब सेंटा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत नई संसद बन चुकी है और उम्मीद की जा सकती है कि 2022 के शीतकालीन सत्र में इसकी शुरुआत भी हो जाए और वहां पर जो शीतकालीन सत्र है संसद का वो उस नई संसद में चलाया जाए। जो संसद आज से लगभग लगभग 100 साल पहले मात्र तिरासी लाख में बनकर तैयार हुई थी, वही संसद 2022 में तैयार हो चुकी है और इसका उद्घाटन भी बहुत जल्दी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। हालांकि अशोक स्तंभ पर उन्होंने उद्घाटन कर दिया है 11 जुलाई को, पर संसद का औपचारिक उद्घाटन भी होगा। साथ ही साथ इस संसद के शीतकालीन सत्र में हम वहां पर लोकसभा और अपने राज्यसभा के सदस्यों को बैठे देख सकेंगे। और सबसे बड़ी बात कि ये संसद जो कि पुरानी संसद थी वो तिरासी लाख बनी थी आज से 100 साल पहले लगभग, और अब नई संसद का जो बजट है वो 971 करोड़ का है, यानी 971 करोड़ में नई संसद बनाई जा रही है। और इतनी विशाल है, इतनी अच्छी व्यवस्थाएं हैं, यानी अगर इन एक अंतर की बात करें तो जो पुरानी संसद के जो एरिया है उससे लगभग लगभग सत्रह हजार स्क्वायर मीटर एरिया ज़्यादा है नई संसद में। और इस नई संसद के निर्माण की मैं आपको क्या बताऊं कि इतनी बेहतर और कितनी विशाल बनी है कि बारह सौ बहत्तर सदस्य एक साथ इसमें बैठ सकते हैं। जो संसद आज से 100 साल पहले बनी थी, मैंने आपको बताया, तो जब 100 साल पहले बनी थी उस समय जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, जब पहले आम चुनाव हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन में, तब हमारे देश में लोकसभा सीटें चार सौ नवासी थी और चार सौ नवासी लोकसभा सीटों पर सांसद थे। और उस समय भारत की अगर हम आबादी की बात करें तो भारत की आबादी उस समय लगभग लगभग छत्तीस करोड़ थी और छत्तीस करोड़ की आबादी के हिसाब से अगर हम बात करें तो एक सांसद के बराबर जो लोग थे वो लगभग थे साढ़े सात लाख, यानी साढ़े सात लोग लाख लोगों पर एक सांसद प्रतिनिधि होता था। छत्तीस करोड़ की आबादी, चार सौ नवासी सांसद, उसके हिसाब से साढ़े सात लाख लोगों पर एक सांसद प्रतिनिधि बैठता था। ये व्यवस्था थी उस समय की। आज जब हमारी देश की आबादी लगभग लगभग एक सौ चालीस करोड़ होने वाली है और जिसमें हमारे पास पाँच सौ तैंतालीस लोकसभा सदस्य हैं, और अगर आज की हम बात करें तो लगभग लगभग सत्ताईस लाख लोगों पर एक सांसद प्रतिनिधि बैठे, यानी लगभग लगभग साढ़े तीन गुना जनसंख्या बढ़ चुकी है। और जो सांसद प्रतिनिधि है उनके एरिया में आने वाले उनके अंत अंतर्गत आने वाले लोगों की संख्या जो साढ़े सात लाख थी एक समय, वो अब लगभग लगभग सत्ताईस लाख के लगभग पहुंच चुकी है। बड़ा नाम और बड़ी सीट और बड़ा स्थान और बड़ा लोगों का हजूम कि अब जो सांसद पहले साढ़े सात लाख लोगों को रिप्रेजेंट करते थे, वही सांसद लगभग लगभग सत्ताईस लाख लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं। ये देश की लोकसभा की व्यवस्था है। जो संसद आज से सौ साल पहले तिरासी लाख बनी थी, वो आज नौ सौ इकहत्तर करोड़ बन रही है। बड़ा अनुमान और बड़ा स्थान और बड़ी उपयोगिता। पर जो संसद थी वो ब्रिटिश काल की थी। मैंने आपसे शुरुआत में ये बात कही कि हम पुरानी यादों को मिटाने जा रहे हैं और नए सपने सजोने जा रहे हैं। पुरानी यादें वो, यानी जो संसद अभी हम उपयोग कर रहे हैं, जो मौजूदा संसद है हमारी, वो अंग्रेजों के समय की बनाई हुई संसद है। तिरासी लाख में बनी थी और उसमें अभी तक हमारे यहाँ संसद होती है, राज्यसभा, लोकसभा। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब वो संसद में आने वाला शीतकालीन सत्र नहीं होगा और उम्मीद की जा सकती है कि नवंबर 22 में जब शीतकालीन सत्र होगा तो हो सकता है कि नई संसद में ये हो। तो यहाँ पर पुराने अतीत की यादें मिटाई जाएंगी और मिट्टी जा रही है और नए अतीत की यादें नए सपनों के साथ हम नई संसद में प्रवेश करेंगे। वो संसद जो हमारे देश के द्वारा बनाई जा रही है, वो संसद जो बहुत बड़ी है, वो संसद जिसमें बारह सौ बहत्तर लोग एक साथ बैठ सकते हैं, वो संसद जिसमें भारत नए संकल्पों के साथ अंदर जाएगा, वो संसद जिसमें कि आप नए भारत की व्यवस्थाओं को देखेंगे, आप नए भारत के उन योजनाओं को समझेंगे, नए भारत के उन विषयों पर चर्चा होगी, नए भारत के कुछ अध्यादेश भी पास होंगे, नए भारत के कुछ नियम भी बनेंगे और नए भारत की कुछ ऐसा इतिहास भी बनेगा जो आने वाले कल को नए अनुभव देगा। और साथ ही साथ लगातार इस पर निर्माण जारी है। अगर संसद की बात करें तो जो नई संसद बनाई जा रही है, सितंबर 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी घोषणा की थी और 10 दिसंबर 2020 को इसका शिलान्यास किया गया था। और शिलान्यास के बाद इस पर काम शुरू हुआ। बहुत दूर दूर से इसके लिए कारीगर आए और कारीगरों ने आके इसको बनाया। अभी बनाया जाना बाकी है, नवंबर तक उम्मीद है। हालांकि ये प्रोजेक्ट एक तेईस तक का था, पर इसको बहुत ही कम समय में पूरा कर लिया गया। अगर हम मौजूदा संसद की बात करें तो मौजूदा संसद 21 में शुरू की गई थी, 1921 में, और 18 जनवरी 1927 में इसको पूरी हुई, छह साल लगे थे। अगर हम इसकी बात करें तो ये 20 में शुरू हुई, 20 के अंत में इसका शिलान्यास हुआ 10 दिसंबर 2020 को। उसके बाद 21 और 22 यानी लगभग लगभग दो साल में ये संसद में सत्र शुरू हो जाएंगे। बड़ा यहाँ पर उपलब्धि है, कहाँ छह साल और कहाँ दो साल। इसके साथ साथ एक विवाद और अभी जन्म ले उसी संसद के साथ ले लिया है कि जो संसद के ऊपर जो अशोक स्तंभ है, जिसका 11 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया, वो अशोक स्तंभ यानी अशोक स्तंभ हमारे देश का राष्ट्रीय प्रतीक, और राष्ट्रीय प्रतीक क्यों है उसके पीछे भी एक इतिहास है जो आप सभी लोग जानते हैं कि, कि सम्राट अशोक ने जब युद्ध की विभीषिका को देख के अपने शस्त्र त्यागे थे, उन्होंने न युद्ध न लड़ने की घोषणा की थी। उसके बाद अशोक बौद्ध धर्म की शरण में गए और बौद्ध धर्म की शरण में जाके उन्होंने 230 ईसा पूर्व में बड़ी संख्या में बौद्ध स्तूपों का निर्माण करवाया। और सारनाथ में एक बौद्ध स्तूप था, उसी सारनाथ के बौद्ध स्तूप से उन्होंने अशोक स्तंभ पर निर्माण कराया। उसी अशोक स्तंभ को हमारे देश ने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकारा। उसी सारनाथ के अशोक स्तंभ को हमारे देश ने राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में मान्यता दी। और वही अशोक स्तंभ जो कि हमारे देश की आन बान शान का प्रतीक है, हमारे देश की आन बान शान है, चर्चा में आ गया है। चर्चा में आ गया है कि साढ़े नौ हजार पाँच सौ किलो यानी साढ़े नौ कुंटल, साढ़े नौ कुंटल का अशोक स्तंभ जो कि तांबे से बना है, उस अशोक स्तंभ जिसकी ऊंचाई लगभग लगभग साढ़े छह मीटर है, उस अशोक स्तंभ पर अब विवाद शुरू हो गया। विवाद ये शुरू हो गया है कि शेरों की कलाकृति, कहा जा रहा है कि शेरों की, जो शेरों की जो चार शेर होते हैं, चार शेर के बाद हालांकि इसमें जो जानवर होते हैं सात होते हैं, चार शेर, एक हाथी, एक घोड़ा, एक बैल, ये सात जानवर इस राष्ट्रीय प्रतीक पर होते हैं। पर जो चार शेर की बनावट है जो कि अलग-अलग संकेतों के साथ बताए गए हैं, अगर हम इनकी बात करें तो जो चार शेर की हम बात करते हैं कि भारत में जो अशोक स्तंभ है उसमें चार शेर हैं, तो इन चार शेरों का भी अपना एक व्यवस्था है। व्यवस्था है एक शेर शक्ति, एक शेर साहस, एक शेर विश्वास और एक शेर गर्व को दर्शाते हैं। और जो राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ है, ये भारत के राष्ट्रपति, केंद्र एवं राज्य सरकारों की आधिकारिक मोहर है। आप देखेंगे जो हमारा पुलिस बल होता है, सभी की टोपी पर अशोक स्तंभ होता है, बैच लगता है अशोक स्तंभ का। जो भी भारत सरकार की गाड़ियां होती हैं उन पर अशोक स्तंभ रहता है। ये हमारे देश का आधिकारिक मोहर है, आधिकारिक प्रतीक है। और साढ़े छह मीटर की लंबाई वाला ये अशोक स्तंभ चर्चा में इसलिए है क्योंकि अब इस अशोक स्तंभ पर, पर विवाद भी शुरू हो गया है। विपक्ष का आरोप है कि जो शेर थे उनको आक्रामक रूप के साथ दिखाया गया है।
तो वहीं सरकार का कहना है कि शेर के कोई आक्रामक रूप नहीं दिखाया गया है, शेर की मुद्रा वही है। जब आप उसको नीचे से देखेंगे तो शेर का आपको आक्रामक नजर आएगा, पर जब आप शेर को सामने से देखेंगे तो आक्रामक नजर आएगा। हाँ, ये बात जरूर है कि जब शेर को सामने से देखा जाएगा तो वो वही पुराने रूप में नजर आएगा, जब आप उसको नीचे से देखेंगे तो निश्चित रूप से वो आपको आक्रामक बनावट का नजर आएगा, उसमें कोई बनावट नहीं है। तो वही तमाम ट्विटर पे भी इस पर चर्चा हो रही है। कोई कह रहा है कि ये पुराना भारत नहीं है, ये नया भारत है और नया भारत आक्रामक भारत है। तो हम ट्विटर की चर्चा नहीं करेंगे, वहां पर आरोप प्रत्यारोप के दौर जारी रहते हैं। पर यहाँ पर जो भी स्तंभ बनाया गया है और उसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटन किया गया ग्यारह जुलाई को, इस पर वाद विवाद नहीं होना चाहिए, क्योंकि भारत की आन बान शान के साथ कोई विवाद होता है तो उस देश की छवि वैश्विक स्तर पर खराब होती है। अशोक स्तंभ बनाया गया, चार शेर उसमें लगे हैं, उनकी बनावट को आप देखिए, उनकी बनावट अशोक स्तंभ के साथ जैसी ही है। और अगर उसमें कुछ आपको ऐसा लगता है, कुछ आपको लगता है कि नहीं इसे बनावट है, तो इसका आप चर्चा कर सकते हैं और इसके लिए आप बता भी सकते हैं। आपकी जानकारी देना आपका अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है, स्वतंत्रता का स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति का अधिकार है, आप बता सकते हैं। पर सरकार ने बनवाया, भारत सरकार ने बनवाया, तो भारत सरकार निश्चित रूप से देश के प्रतीक के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेगी, क्योंकि हमारे देश का प्रतीक है और देश के प्रतीक के साथ कभी भी छेड़छाड़ नहीं की जाती है। क्योंकि अशोक स्तंभ हमारे देश का चक्र और हमारे देश का झंडा, ये हमारे देश की शान है। और शान पर जब विवाद होता है, शान पर जब आरोप प्रत्यारोप होते हैं, शान पर जब तीखा टिप्पणी होती है और शान पर जब राजनीति होती है, तो निश्चित रूप से ये देश की जो गरिमा को वैश्विक स्तर पर खराब करने का प्रयास करते हैं। हाँ, देश हमारा है, प्रतीक चिन्ह हमारा है और ये प्रतीक चिन्ह पर हमको गर्व करना चाहिए, ना कि वाद विवाद। आप सरकार से बात कर सकते हैं, पर इस पर आरोप प्रत्यारोप करना, इस पर राजनीति करना, ये कतई शोभा नहीं देता है। आज हमारा देश आगे बढ़ रहा है, देश तमाम कीर्तिमान को स्थापित कर रहा है, देश एक नई संसद के साथ पुराने अतीतों को भूलता हुआ एक नई संसद के साथ नए संकल्पों के साथ नए भारत में प्रवेश करने का प्रयास कर रहा है। तो यहाँ पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, भारत की शान पर विलाप नहीं होना चाहिए। अगर कोई राष्ट्रीय प्रतीक बनाया गया और राष्ट्रीय प्रतीक बनाने के बाद उसका उद्घाटन अगर नरेंद्र मोदी करते हैं तो ये जो मामला है चर्चा का विषय बन जाता है। इस पर आरोप प्रत्यारोप के दौर शुरू हो जाते हैं, इस पर सियासत शुरू हो जाती है। पर हमको अपने शेर पर सियासत नहीं करनी। हमारे शेर यानी हमारे चार शेर, जिनका अपना अपना अर्थ है, जिनका अपना अपना परिहार है। क्योंकि अगर हम बात करें कि जब अशोक ने अशोक स्तंभ का निर्माण कराया था सारनाथ में, तो वो भी बौद्ध धर्म से प्रेरित थे, क्योंकि बौद्ध धर्म का बुद्ध, भगवान बुद्ध का पर्याय भी सिंह माना जाता है और भगवान का बुद्ध का भी एक नाम शाक्य सिंह है। और सिंह से पर्याय के चलते उन्होंने जो भगवान बुद्ध की जो शिक्षा थी उससे प्रेरित होकर उन्होंने सारनाथ में जब बौद्ध स्तूपों का निर्माण कराया था 230 ईसा पूर्व में, तब उन्होंने वहां पर चार शेरों के साथ अशोक स्तंभ का निर्माण कराया। और इसी अशोक स्तंभ की गरिमा को, इसी अशोक स्तंभ की महानता को देखते हुए आने वाले समय में भारत सरकार ने इसको अपने राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में स्वीकार किया। और आज ये जो प्रतीक है, राष्ट्रीय प्रतीक है, ये हमारे देश की आधिकारिक मोहर है, ये हमारे देश का आधिकारिक प्रतीक है, ये हमारे देश की बुनियाद है, ये हमारे देश का आधार है। और इस आधार पर हमको विलाप, आरोप प्रत्यारोप नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम गुलामी की यादों को हटाकर यहाँ पर नई संसद में प्रवेश करने जा रहे हैं। हम गुलामी की इतिहास को हटाकर नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ने जा रहे हैं। हम गुलामी की पुरानी परंपराओं को तोड़कर यहाँ पर नई संसद बनाने जा रहे हैं और नई संसद में नए कानून बनेंगे, नए अध्यादेश बनेंगे, देश निर्माण पर चर्चा होगी, समीक्षाएं होंगी, कार्य योजनाएं बनेंगी, अध्यादेश लागू होंगे और हमारा देश जो इस संकल्प लेकर बैठा हुआ है कि हमको भारत को विश्वगुरु बनाना है, उस विश्वगुरु की पटकथा पर आगे बढ़ेंगे, उस पथ पर आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर भारत की आन बान शान के साथ कोई विलाप होना लाजमी नहीं है। अब हमको अपनी पुरानी गुलामी की यादों को हटाना है और नए संसद में नए अशोक स्तंभ के साथ अपने आप को मजबूत करना है। और रही शेर के आक्रामक होने की बात, तो शेर तो आक्रामक होता ही है, शेर का स्वभाव ही आक्रामक है। शेर आक्रामक है, शेर ताकतवर है और तभी शेर राजा होता है जंगल का। क्योंकि हर आप देश के अपने अपने प्रतीक चिन्ह होते हैं। अगर हम अपने पड़ोसी देश चीन की बात करें तो वहां के प्रतीक चिन्ह ड्रैगन है। तो ड्रैगन का जब प्रतीक चिन्ह होता है तो ड्रैगन के मुंह से केवल आग ही निकलती है। तो प्रतीक होता है, हर देश का एक अपनी व्यवस्था है, अपना प्रतीक चिन्ह है। प्रत्येक देश अपने अपने प्रतीक चिन्हों के साथ ये स्पष्ट करता है कि हमारी सोच ये है, हमारा प्रतीक चिन्ह है और प्रतीक चिन्ह हमारे देश की आन बान शान है। तो भारत की जो प्रतीक चिन्ह है, भारत का जो राष्ट्रीय प्रतीक है वो अशोक स्तंभ है। अशोक स्तंभ के साथ तमाम तरह के जो आरोप प्रत्यारोप, जो वाद विवाद और जो राजनीति हो रही, कतई नहीं होना चाहिए, क्योंकि अशोक स्तंभ हमारे देश की आन बान शान है, हर भारतीय की आन बान शान है। और अगर हम चाहते हैं कि आने वाले समय में 21वीं सदी में हम विश्व गुरु के रूप में उभरें, आने वाले समय में हम नए कीर्तिमान स्थापित करें, आने वाले समय में हम नए आविष्कार को जन्म दें, क्योंकि जो हमारी धरती है ये वीर भोग्य वसुंधरा है और वीर भोग्य वसुंधरा ने हमेशा ऐसे पुत्र पैदा किए हैं, ऐसे महापुरुषों को जन्म दिया है जिन्हों का नाम पूरे वैश्विक स्तर पर पूजा जाता है, जिनका, जिनकी चमक पूरे वैश्विक स्तर पर है, जिनके ज्ञान की चमक, जिनके ज्ञान की प्रेरणा से पूरे विश्व में आज भी तमाम देश लगन लगाए हुए हैं, उससे प्रेरणा ले रहे हैं, उससे अनुभव ले रहे हैं। तो आज की चर्चा में मैं केवल इतना कहना चाहता हूं कि जो हमारा राष्ट्रीय प्रतीक है उसके साथ कोई वाद विवाद, कोई राजनीति नहीं होना चाहिए। हम नए भारत में आगे बढ़ रहे हैं, हम नई संसद में जाने वाले हैं, हम नई शुरुआत करने वाले हैं और हमको विकास के पथ पे आगे बढ़ना है, ना कि राजनीति के पथ पर, क्योंकि विकास के पथ के माध्यम से ही हम विश्वगुरु बनने का सपना देख सकते हैं। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।